ज़िंदगी में रिस्क लेने से कभी डरो मत। या तो जीत मिलेगी और हार भी गए तो सीख मिलेगी। नमस्कार साथियों, मैं rajkumar आप सभी का आपके अपने PVRstudy यूट्यूब चैनल पर बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। आपको पता है कि शाम को छः बजे से PVRstudy इलाहाबाद चैनल पर ये 2022 अप्रैल की अपडेट है, class चलती है नाइन्थ की। Exercise 13.2 यानी आपका चैप्टर चल रहा था कर्व एरिया सरफेस, जिसमें आपने बहुत कुछ पढ़ लिया है। क्वेश्चन नंबर फोर आज से शुरू करेंगे, मतलब फोर से उसके पहले आप पढ़ चुके हैं। चलिए क्वेश्चन दिखाइए, क्वेश्चन नंबर फोर देखिए। इसे हम हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में पढ़ेंगे। क्वेश्चन नंबर फोर पे ध्यान दीजिए, क्या कह रहा है क्वेश्चन, ध्यान दीजिए क्या कहता है बच्चों, बहुत ही प्यार से देखना है। कह रहा है कि एक रोलर का व्यास 84 सेंटीमीटर है और लंबाई 120 सेंटीमीटर है। एक खेल के मैदान को एक बार समतल करने के लिए 500 चक्कर लगाने पड़ते हैं। खेल के मैदान का वर्ग मीटर में क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। इसको इंग्लिश में सुन लीजिए, जो यूपी बोर्ड के अलावा बच्चे हैं, CBSE दिल्ली बोर्ड वाले। The diameter of a roller is 84 centimetre. The diameter of a roller is 84 centimetre and its length is 120 centimetre. It take 500 complete revolution to move once over to a level of playground. Find the area of the playground in meter square. बहुत ही सिंपल था। रोल रोल ओवर ये क्या है देखे हो कि नहीं, दिखा देता हूँ। आजकल तो बुलडोजर बड़ा फेवरेट है, कुछ ऐसे होता है। देखिए इसकी शक्ल देख लीजिए, यही क्या है, वो रोलर है जिसके बारे में बात हो रही है। ये क्या कर रहा है, एक खेल के मैदान को समतल कर रहा है। ठीक है, ध्यान दीजिए, इसके पहिया वहिया कितने मोटे मोटे हैं, कितने बड़े बड़े खतरनाक हैं, दिख रहा है ना आपको, बहुत मोटे मोटे खतरनाक पहिया हैं इसके। तो ये क्या करते हैं, उबड़ खाबड़ जमीन को समतल करते हैं, जिधर से जाते हैं एकदम चपाचट करते चले जाते हैं। तो इनकी कहानी क्या है, एक बार अगर क्वेश्चन आप दोबारा से पढ़ोगे तो आपको क्लियर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर कौन सा था, फोर नंबर ना, देख लो। कह रहा कि इसका जो व्यास है 84 सेंटीमीटर है और लंबाई 120 सेंटीमीटर है। एक खेल के मैदान को एक बार समतल करने के लिए 500 चक्कर लगाता है तो होता है। ठीक है, बहुत सिंपल है, लिख लो, लिखो भाई फटाफट लिखो। आप लोग क्या लिखोगे, जो जो इसमें दिया है कुछ लिखो। आ, रोलर बना दिया जाए क्या? ये क्वेश्चन जो पीछे साइड में है इसको मिटाइए, पहले बना हुआ है। इस वाले क्वेश्चन का मैंने फिगर बना दिया। देखिए रोलर की जो बात हो रही थी, जो मैंने अभी दिखाया था, उसमें सिर्फ पहिए से मतलब है। ठीक है, ओनली पहिए से मतलब है, आपको पहिए के अलावा और किसी चीज से मतलब उसमें नहीं है। तो जब आप सड़क इससे समतल करेंगे तो सिर्फ पहिया ही तो चलेगा जमीन, मतलब जो समतल करेगा ना, उसकी गाड़ी का ऊपर क्या बनावट है, कैसा आदमी बैठा है, कैसा कपड़ा पहना है, इससे कोई मतलब नहीं। जो नीचे पहिया चलेगा वही उसी से मतलब है। तो मैंने इस पहिए को यहाँ पे बना दिया है, आप इसे देख पा रहे हो ना। इसमें क्या कह रहा है क्वेश्चन आपको क्लियर है, जो जो दिया है लिख लीजिए, लिखिए दिया है, यहाँ पे लिखिए गिवन, या इंग्लिश वाले लिखेंगे गिवन, हिंदी वाले लिखेंगे दिया है। देखो बाबू, इसमें कह रहा है कि इसकी हाइट सबसे पहले 120 है 120 मीटर है। इसका जो व्यास है यानी डी जो है वो 84 सेंटीमीटर में दिया है। यहाँ से आप आर बोल सकते हो सिंपल में, इसका आधा हो जाएगा 42 सेंटीमीटर, ये रेडियस हो जाएगा। इसको चुप्पे से लिख लो ब्रैकेट में, क्योंकि ये आ, डी का आधा होता है। और भी कुछ दिया है? आ, मुझे नहीं लगता और कुछ इसमें काम का दिया है, नहीं ना। तो कह रहा है कि मैदान का पूरा क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। कह रहा है इसे आ, खेल के मैदान को एक बार समतल करने के लिए 500 चक्कर लगाने पड़ते हैं, तो मैदान का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। तो पहले हम जो ये दिया है ना, इसके माध्यम से इसका कर्व सरफेस एरिया निकाल लेंगे, वक्र पृष्ठ का क्षेत्रफल निकाल लेंगे और जितना आ जाएगा उसी हिसाब से फिर आगे होगा, ठीक है। तो लिखिए रोलर का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल या C S A of roller, C S A curve surface area, ये आप सबको पता है, बहुत बचपन से पढ़ते आए हो, टू पाई आर एच। तो टू इंटू पाई, पाई की value twenty two upon seven into R का वैल्यू बेटा five forty two and H one twenty centimetre. लेकिन यहाँ पे आप ध्यान दोगे कुछ, क्या जितने भी मान रखे गए हैं वो सारे सेंटीमीटर में ही रखे गए हैं और 120 सेंटीमीटर में दिया गया है, ये भी जो एच दिया है, हाँ ये भी सेंटीमीटर में ही है। हल कर लीजिए, सात छंग बयालीस, अब कुछ कटना है नहीं, गुणा करना है, बाईस दूना चौवालीस, ये बारह छंग बहत्तर, यानी सात सौ बीस आ जाएगा बेटा। तो ये फोर्टी फोर को आपको सात सौ बीस से क्या करना है, गुणा करना है। गुणा करोगे मुझे लग रहा है कि पंद्रह सौ चौरासी कितना आएगा भाई, करके देखो, इकतीस हजार छह सौ अस्सी आएगा ना लगभग। मल्टीपल करना आपको आता है, नहीं आता तो बता देना। ये सेंटीमीटर स्क्वायर आएगा बेटा, क्योंकि सभी सेंटीमीटर में दिए गए थे जितनी राशियां थी। ये क्या आया, अभी इस पहिए का रोलर का C S A curve surface area या वक्र पृष्ठ का क्षेत्रफल आया। अब क्या करेंगे, ये एक बार इस पहिए द्वारा एक बार जो चक्कर लगाएगा तो इतना एरिया वो करेगा कवर, ठीक है। तो ये 500 बार चक्कर लगाता है तो पूरा मैदान समतल हो जाता है। तो चाचा अगर एक बार में इकतीस हजार छह सौ अस्सी सेंटीमीटर स्क्वायर कवर कर रहा है तो 500 बार में निकाल लो पहले। नीचे लिखो, 500 चक्कर लगाने में कवर क्षेत्रफल बराबर 500 चक्कर लगाने में कवर क्षेत्रफल बराबर, लिख लीजिए मैं लिखूंगा नहीं, 500 चक्कर लगाने में कवर क्षेत्रफल बराबर क्या लिखोगे? भैया हो पाँच सौ से इसको गुणा कर दोगे बाबू तो पाँच सौ से इकतीस हज़ार छः सौ अस्सी को गुणा करोगे। अब इसमें तीन ज़ीरो आप उतार लीजिए। क्वेश्चन नहीं दिख रहा है तो मैं ये स्क्रीन से हटा के आपको दिखा दूँगा, जो आपको दिखना चाहिए वो दिखेगा। तीन ज़ीरो उतार लिया, पाँच से गुणा कर दो, पाँच अट्ठे चालीस, हासिल चार, पाँच छः तीस, चार चौंतीस, हासिल तीन, पाँच एक कम पाँच तीन आठ और पाँच तीन पंद्रह। पंद्रह सौ चौरासी साथ में चार ज़ीरो मुफ़्त में आ गया। ये सेंटीमीटर का स्क्वायर, यानी वो 500 चक्कर लगा रहा रोलर तो कुल इतना एरिया को क्या कर रहा है, समतल कर रहा है। लेकिन ये सेंटीमीटर में है, जो क्वेश्चन में कह रहा है वो मीटर में मैदान का एरिया पूछा है। इसे गिन लो क्या है, इकाई इकाई दहाई सैकड़ा, हज़ार, दस हज़ार, लाख, दस लाख करोड़। एक करोड़ अट्ठावन लाख चालीस हज़ार, एक करोड़ अट्ठावन लाख चालीस हज़ार सेंटीमीटर का स्क्वायर वो कवर कर रहा है। इसे क्या करना, मीटर में बदलना है, लिख लो चाहे, चूँकि हमें मीटर में ज्ञात करना है इसलिए लिखो यहाँ पे चाहे, लिख लो। मैदान का कुल क्षेत्रफल मीटर में बराबर, मैदान का कुल क्षेत्रफल मीटर में बराबर, ये पंद्रह चौरासी चार बार ज़ीरो आप लिख करके क्या करोगे, सौ से गुणा करोगे ना? नहीं, देखो बाबू, अगर सेंटीमीटर से मीटर में जाना है, छोटे से बड़े में जाना है तो हमेशा भाग करते हैं। चूँकि ये सेंटीमीटर स्क्वायर में है इसलिए हम इसे अकेले सौ से भाग नहीं करेंगे, सौ का स्क्वायर से भाग करेंगे, क्योंकि राशि जो है वो सेंटीमीटर स्क्वायर में ऑलरेडी दी गई है। अगर सिर्फ़ सेंटीमीटर में होती तो हम सौ से भाग करते, ठीक है। तो सिंपल सा है, इसका आंसर आ गया पंद्रह सौ चौरासी मीटर का स्क्वायर आंसर आया, क्योंकि ये दो ज़ीरो से दो ज़ीरो, ये दो ज़ीरो, ये दो ज़ीरो कट गया, है ना, कितना आसान। इस तरह से आपका क्वेश्चन नंबर फोर डन हो गया। जल्दी लिख लीजिए, स्क्रीनशॉट ले लीजिए, अगले क्वेश्चन पे आगे बढ़ते हैं। बहुत जल्दी करिए, नेक्स्ट। चलो भाई, खिसक चलो, खिसक चलो, कमेंट के चक्कर में ना पड़ो। पांचवा क्वेश्चन देख लीजिए, स्क्रीन पर है, क्या कह रहा है, एक बेलनाकार स्तंभ का व्यास 50 सेंटीमीटर है और ऊंचाई 3.5 मीटर है। बारह दशमलव पाँच ज़ीरो प्रति बारह दशमलव पाँच ज़ीरो रुपया प्रति वर्ग मीटर की दर से इस स्तंभ के वक्र पृष्ठ पर पेंट कराने का व्यय ज्ञात कीजिए। जैसे आप तक सब पढ़ाया हूँ वैसे ये भी ये सिंपल में कर लेना, ठीक है, ये होमवर्क रहेगा। छठा नंबर देखिए, ये थोड़ा अच्छा क्वेश्चन है, क्या कहता है, ध्यान दीजिए। कह रहा है कि एक लंबवृत्तीय बेलन का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल 44 मीटर है, यदि बेलन के आधार की त्रिज्या 0.7 मीटर है तो इसकी ऊंचाई ज्ञात कीजिए। इंग्लिश में भी पढ़ देता हूं, सुन लीजिए, सुनिए इंग्लिश में। Curve surface area of a right circular cylinder is 4.4 metre. If the radius of the base of the cylinder is 0.7 metre, find the height. Okay, इसको ज्ञात करना है, ठीक है। इसको ज्ञात करने के पहले आप ध्यान दीजिए, 25 जून से आपकी नाइन्थ और टेंथ की सारी क्लासें pvrstudy के चैनल नंबर 3 पर चलेंगी, जिसका लोगो और नाम आपको स्क्रीन पर दिख रहा है। ये नाम अगर आप यूट्यूब पे सर्च करोगे तो आपको मिल जाएगा। याद रहे 25 जून 2022 से नाइन्थ और टेंथ की सारी class इसी चैनल पे चलेगी, तो आप इसे आज ही सब्सक्राइब कर लीजिए, तुरंत कर लीजिए जा करके। अगर कोई समस्या आती तो नंबर है उस पर संपर्क करिएगा। छठवें का SOLUTION देखिए आगे। चलिए छठवां नंबर क्वेश्चन हल करते हैं। बच्चों देखिए, इंग्लिश में पढ़ते समय क्वेश्चन नंबर 5 स्क्रीन पर आ गया था, उसके लिए आप बिल्कुल भी कंफ्यूजन नहीं रहिएगा। हम्म, क्वेश्चन नंबर छठवां हम लोग हल करते हैं। हिंदी वाले समझ ही गए थे, इंग्लिश वाले भी समझ गए। तो देखो बेटा, ये बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है। बेलन की बात कर रहा है, यानी सिलेंडर ये मैंने बना दिया। कह रहा था इसकी, अ, वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल 44 मीटर है, तो मतलब इसमें सी एस ए दिया है, कर्व सरफेस एरिया दिया है, एंड आधार की त्रिज्या मीन्स इसका रेडियस भी दिया है बाबू, इतना दिया है। कितना है ये? 0.7 मीटर, समझ रहे हो ना। फाइंड द हाइट, यानी इसकी हमें ये चीज ज्ञात करना है, मीन्स हाइट हमें फाइंड करना है। ठीक है, बात क्लियर हो रही है। अ, सबसे पहले हम लिखते हैं गिवन, मीन्स जो दिया गया है, हिंदी में लिखेंगे दिया है, इंग्लिश वाले लिखेंगे गिवन। ओके, तो लिख लो बबुआ यहाँ पर दिया है, क्या क्या दिया इसमें लिखो। आ, वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल बराबर, ये दिया है, लिखो वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल, हम शॉर्टकट में लिख देंगे सी एस ए। हिंदी मीडियम वाले लिखेंगे वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल, वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल 44 मीटर। रेडियस दिया है, हिंदी वाले लिख लेंगे त्रिज्या और इंग्लिश वाले लिख लेंगे रेडियस। ओके, ये दिया है भैया 0.7 मीटर। यच हमें फाइंड करना है, बहुत ही आसान है। लिखिए, वास्तव में जो सी एस ए होता है वो क्या होता है, यहाँ पे नीचे हल SOLUTION लिख के लिख लेंगे। आ, वास्तव में जो कर्व सरफेस एरिया होता है यानी सी एस ए सिलेंडर का, वो टू पाई आर एच होता है, ये सबको पता है। तो देखो भैया, इसमें आसान बात ये है कि हमें ये इतना दिया है 44 और टू इंटू पाई का मान बाईस बटा सात, आर का मान zero point seven into H का मान हमें दिया है नहीं। बात पक्की, मुझे नहीं लगता कोई दिक्कत है। अब 7 से आप इसे काटोगे 0.1 आएगा, 2 का एक में गुणा करोगे 2 ही हो जाएगा, कुल मिलाकर के ये 44 बनेगा ना। हाँ तो बाबू देखो भैया समझो, ये आपका 44 हो जाएगा और इसमें एक अंक पर दशमलव है, तो क्या ये दशमलव में आ जाएगा क्या? जरा सोच के बताओ मुझे तो। हम्म, आएगा ना? एक चीज और देखो, आ, इसका जो सी एस ए दिया है वो क्या दिया, मीटर में दिया है, वो भी मीटर में दिया है ना, त्रिज्या दोनों मीटर में है, वो तो सब दिया है। बच्चों एक चीज ध्यान दीजिए, आपके बुक में बाबू ये 44 नहीं दिया होगा, 4.4 मीटर दिया होगा ये चीज। ये देखो ध्यान से, 4.4 दिया होगा। ये क्वेश्चन टाइपिंग में इन्होंने, हमारे टाइपिंग मास्टर ने मिस्टेक किया है, तो ये भैया 4.4 है बाबू, ठीक है, ये 4.4 है, यहाँ पर पॉइंट है याद रखना बीच में, ओके। इसका मल्टीपल करोगे तो 44 और 44 का 0.1 में मल्टीपल करोगे इंटू एच, भाई वन डिजिट पे पॉइंट हो जाएगा। ये 44 इसके जैसे लिख लो, एक जैसे अच्छा रहेगा, नहीं तो अलग अलग तरीका कंफ्यूजन आएगा। तो 4.4 इसका इसमें गुणा हो जाएगा, तो ये 4.4 ये भी हो जाएगा, इधर आएगा भाग में हो जाएगा 4.4 इक्वल एच, भाई ये आप डिवाइड हो जाएंगे, इक्वल है 1 इक्वल एच, आप कह सकते हो एच इक्वल 1 है ना, 1 कितना मीटर, यानी हाइट कितना आ गई 1 मीटर हो गया। ये भी क्वेश्चन डन हो गया, छठा खत्म हो गया। स्क्रीनशॉट लीजिए जल्दी से। चलिए अगले सातवां नंबर क्वेश्चन की तरफ आगे बढ़ते हैं। बच्चों एक चीज और याद रखिएगा, 25 तारीख से आपकी सारी क्लासें PVRstudy चैनल नंबर 3 पर चलेंगी, चाहे नाइन्थ की हैं चाहे टेंथ की हैं, स्पेशली बोर्ड परीक्षार्थियों के लिए ये PVRstudy 3.0 चैनल स्पेशली है, ठीक है। इसे जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि PVRstudy इलाहाबाद चैनल पर आपको 25 के बाद class नहीं मिलेगी, फिर परेशान नहीं होना है, ठीक है। याद रखना, चैनल का नाम स्क्रीन पे दिख रहा है, ओके। बड़ी class तो आप लोग देखते नहीं हो, तो अगला क्वेश्चन 2-3 जो बचा है अगली class में करवा देंगे, 11 क्वेश्चन है टोटल, ठीक है। Thank you.